नमस्कार, द लीगल प्लेटफॉर्म के इस खास शो में आपका स्वागत है। मैं हूं खुर्रम निजामी। आज हम बात करेंगे LPG Gas Cylinder की, उससे होने वाले हादसे की। आपने अक्सर सुना होगा और देखा होगा कि घर में रसोई में खाना पकाते वक्त किसी वजह से सिलेंडर फट जाता है, जान माल की हानि होती है। और होता यह है कि जिसके घर नुकसान होता है वो खामोश होके ऊपर वाले की मर्जी मांगे खामोश हो जाता है। उसको मालूम ही नहीं होता कि जो LPG Gas Cylinder है वो इंश्योर्ड है और उसको मुआवजा भी मिल सकता है। ये लोगों में जागरूकता की बेहद कमी है और इसीलिए हम हाजिर हैं इस खास प्रोग्राम में बताने के लिए कि अगर खुदा नखास्ता आपके घर में ऐसा कोई हादसा हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए। और इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं दयाशंकर पांडे जी, जो कि इलाहाबाद हाईकोर्ट लखनऊ बेंच के अधिवक्ता हैं, कंज्यूमर फोरम में खास दखल रखते हैं। दयाशंकर पांडे जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस खास शो में। आ, हम सबसे पहले ये जानना चाहते हैं कि अगर मेरे घर में कोई LPG Gas Cylinder blast होता है तो फिर मुझे क्या करना चाहिए?
नमस्कार खुर्रम जी, बहुत अच्छा आपने आज जो विषय उठाया है। निश्चित तौर पर ये तमाम लोगों को इस बात की अवेयरनेस नहीं होती है कि उनके घर हादसे हो जाते हैं और वो चुपचाप बैठ जाते हैं, उन्हें जानकारी नहीं होती है कि यदि कोई सिलेंडर फट गया है तो उन्हें कहाँ क्या रेमडीज है और उन्हें compensation मिलता है, इस बात की उन्हें जानकारी नहीं। मैं आपको ये बता दूं कि जैसे ही कोई व्यक्ति gas cylinder अपने नाम बुक कराता है, वैसे ही उसका इंश्योरेंस हो जाता है, वो कंपनी से इंश्योर्ड हो जाता, उसे कोई किस्त नहीं देनी होती। वो पहले ही दिन से जैसे ही वो ग्राहक बना कंपनी का और वो उसका इंश्योरेंस हो गया। और ये इंश्योरेंस धनराशि की यदि बात कहें तो उसमें मैक्सिमम 50 लाख तक है, उसके कैटेगरीज बने हुए कि कब किसको कितना क्या मिलेगा। ये है जो हमें हमारे जन सामान्य को ये जानकारी नहीं है, जो आज आप अपने इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से दे रहे हैं, ये आपको मैं बताना चाहता हूँ।
करना क्या होना चाहिए? जैसे हादसा हुआ तो उसके जो हालात होते हैं उसको बयान करना बेहद मुश्किल होता है, लोग एक ट्रॉमेटिक सिचुएशन गुजर रहे होते हैं। तो सबसे पहले क्या करना चाहिए जिससे कि अगर compensation हमें लेना हो तो वो कैसे मिले?
देखिए, सबसे पहले यदि जिसके घर ये हादसा हुआ है, यदि संपत्ति का नुकसान हुआ है तो, जान माल का नुकसान हुआ तो सबसे पहले नजदीक का जो थाना होगा, पुलिस होगा, वहां इंफॉर्मेशन देनी होगी, सूचना देनी होगी कि साहब हमारे घर gas cylinder से ये हादसा हुआ है, ये संपत्ति का ये नुकसान हुआ, यदि कोई चुटहिल हुआ है तो उसका जिक्र करना पड़ेगा। यदि किसी की उस दुर्घटना में मृत्यु कारित हो गई है तो उसका पूरा डिटेल उस नजदीकी थाने को देना पड़ेगा। तो सबसे पहला काम तो जिसके घर में, जिस परिवार में ये हादसा हो जाता है, उसे पहला काम तो ये करना पड़ेगा कि लोकल निकटतम थाने में पहले तो उस लिखित सूचना देनी होगी।
लेकिन जयशंकर पांडे जी, ऐसा कोई हादसा होता है तो पुलिस खुद ब खुद पहुंचती है, इन्वेस्टिगेट करती है, चीजों को समझती है। तो FIR कराना भी जरूरी है या जो पुलिस आती है उसका जो जो अपनी उनकी फॉर्मेलिटीज होती है वही सफिशिएंट होता है?
पुलिस तो कोई फॉर्मेलिटीज तब करती है जब कोई उसके पास लिखित सूचना जाती है। लिखित सूचना देना, तहरीर देना परम आवश्यक है, बहुत जरूरी है। ओरल आपने सूचना दे दी, वो आ गया, जो मेडिकल केयर किया, जो पुलिस का वो हुआ, लेकिन इन्वेस्टिगेशन या इंक्वेस्ट रिपोर्ट बनाना ये तभी शुरू होता है जब उसके पास कोई रिटर्न कंप्लेंट होती है, एक प्रथम सूचना रिपोर्ट या एक, एक रिपोर्ट जिसे प्रथम सूचना रिपोर्ट कहते हैं या शिकायत पत्र कहते हैं, कुछ भी कह लें, वो एक देना जरूरी होता है। उसी के बाद से पुलिस आती है, पुलिस उस पर घटना का नक्शा नजरी बनाएगी, इंक्वेस्ट रिपोर्ट बनाएगी और जिस व्यक्ति की मान लीजिए डेथ हुई है तो उसका पोस्टमार्टम कराएगी, जिस जो व्यक्ति चुटैल हुआ है उसको फर्स्ट एड के लिए हॉस्पिटल ले जाएगी। तो ये सब काम फिर पुलिस करती है, लेकिन पुलिस को लिखित तहरीर देना आवश्यक है।
तभी उसको काउंट किया जाएगा। अच्छा, मैं एक स्टेप आगे भी जाता हूँ। अगर मान लीजिए कोई घायल हुआ है मेरे घर पे और वो अस्पताल जाता है, तो जो डॉक्यूमेंटेशन अस्पताल के होते हैं उसकी क्या अहमियत होती है compensation को पाने के लिए?
ये जो compensation किस ग्राउंड कैसे मिलेगा, कितना मिलेगा, ये भी तय होता है। जैसे घायल व्यक्ति हुआ, मृत्यु हो गई, कोई बात नहीं, वो तो मृत्यु हो गई, उसका तो जो प्रिंसिपल ले डाउन है मिलेगा, ठीक है। पचास लाख तक हमने बताया, दो लाख से शुरू होता, अगर हमारे प्रॉपर्टी का लॉस होता तो दो लाख तक। लेकिन यदि घायल हुआ, घायल में तो जैसे मेडिकल बिल्स हैं, जिसको ट्रीटमेंट्स में जो खर्चा आया उसको डॉक्टर से लेना बहुत जरूरी होता है। डॉक्टर्स के क्या प्रिस्क्रिप्शंस थे कि ये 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 होना है, बर्न है तो इसको ये जितना भी खर्चे हैं उसको कलेक्ट करना और उसको बीमा कंपनी को देना होता है, जिसपे फिर उसमें जो उनके यहाँ का प्रोसीजर होता है, जो कमेटी बैठती है वो देखती है कि इस व्यक्ति का कितना नुकसान हुआ है और उस नुकसान की तरह अप टू 50 लाख जो हमने बताया कि अमाउंट पचास लाख तक, पचास लाख तक की भरपाई जो उनका LPG इंश्योरेंस कवर, जो बीमा पॉलिसी है उनकी, जो जो कंपनियां स्वयं कराती हैं, ठीक है, उसमें ग्राहक का कुछ नहीं होता, ग्राहक को एक रुपए, कंपनी स्वयं इंश्योर्ड होती है, अपने ग्राहक के प्रति उसकी लाइबिलिटी होती है, तो उस रेशियो के हिसाब से जी
अच्छा, हमको कोई premium नहीं देना है, हमको कोई premium नहीं देना उस इंश्योरेंस का।
आपको आपको ग्राहक को एक रुपए भी नहीं देना होता। जैसे उसने LPG या जितने और गैस पेट्रोल कंपनियां हैं, जैसे उनसे अपना सिलेंडर लिया और वाउचर कटा, सिलेंडर इशू हुआ, हाँ बस ये है उस व्यक्ति के नाम से, नाम का सिलेंडर होना चाहिए।
हम्म,
यानी कि ए का है और बी यूज कर रहा है तो बी के साथ घटना हो गई तो compensation मिलेगा नहीं, वो ग्राहक के नाम का ही सिलेंडर होना चाहिए और ग्राहक के घर में ही वो इंसिडेंट होना चाहिए, ये बहुत आवश्यक है।
प्रॉपर्टी लॉस हो जाती है, जान के नुकसान नहीं होता।
प्रॉपर्टी लॉस में उसमें भी उन्होंने दो लाख तक का क्लेम की बात कही कि दो लाख रुपए प्रॉपर्टी लॉस पे अगर छोटी प्रॉपर्टी और उसका जो उनका सर्वे होता है तो ज्यादा होता, हमने जो एक अमाउंट बताया कि आपको कि पचास लाख तक ग्राहक कवर होता है, उसके रेशियो उसके हिसाब से होते हैं।
पचास।
हम अगर कोई मेडिकल इंश्योरेंस कराए हुए हैं या एलआईसी हमारे पास है तो उससे कुछ फर्क पड़ता है क्लेम लेने में, compensation क्या?
जी। नहीं, उसका अलग हो गया, उसका उसका अलग हो गया। वो तो जो आपने कराया उसका बीमा कम, उसका आप इंश्योरेंस देते हैं, उसकी आप भी किस्त जमा करते हैं। बोले ये आपको जैसे आपको याद हो मोटर एक्सीडेंट होते हैं, उसमें भी क्लेम का प्रोसीजर है, उसमें भी रेशियोज बने हुए हैं।
हम्म।
इसी तरीके से उसमें उसमें केस करना पड़ता है, लेकिन इसमें बीमा कंपनी खुद अपना इंश्योरेंस पॉलिसी देती है और उसे ये दोनों का अलग है, जो आपने बीमा कराई है उसका पॉलिसी अलग है और ये एक्सीडेंटल जो गैस है इसका आपको 50 लाख तक अप टू, दोनों का अलग है। ये पैसा तो आप उनको बीमा कंपनी के इंश्योरेंस कंपनी देगी ही देगी।
चलिए सर, सर ये सब तो मैंने कर लिया, डॉक्यूमेंट्स भी मेरे पास है, मैंने FIR कॉपी भी कर दी, सपोर्टेड डॉक्यूमेंट्स भी मेरे पास आ रहे हैं। इसके बाद मुझको क्या करना होगा?
इन सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको ग्राहक जो नजदीकी ग्राहक है आपका गैस एजेंसीज का, उसके अथॉरिटीज उसके यहाँ जा करके ये सारे डॉक्यूमेंटेशन आपको वहाँ प्रोड्यूस करने पड़ेंगे। बस इतना ही ग्राहक का काम है कि साहब ये ये हमारे साथ दुर्घटना हुई थी, ये हमारे मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन हैं, ये डेथ हुई थी, ये हमारा पोस्टमार्टम है, ये FIR है, ये अगर मेडिकल्स हुए हैं इंजर्ड को तो ये हमारे एक्सपेंसेस आए हैं, ये सारे वाउचर्स के साथ आप डिस्ट्रीब्यूटर्स के यहाँ जमा करेंगे। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटर अपनी प्रोसेस शुरू करके और जो क्लेम अमाउंट आपका बनता है, ग्राहक का बनता है, उसको दिया जाए। ये सिंपल प्रोसीजर है।
कुछ ऑनलाइन भी कर सकते हैं? ऑनलाइन?
आ, ये जानकारी अभी ऑनलाइन की शायद नहीं, ये आपको फिजिकली जाना पड़ेगा, ऑनलाइन का भी प्रोसेस में नहीं है।
अच्छा, कोई टाइम फ्रेम भी होता है? मान लीजिए शिकायत हमने 10 अगस्त को करी तो कब तक compensation हमको मिल जाएगा, इसका कोई टाइम फ्रेम भी है?
जी नहीं, इसका तो स्पीडी कहा गया है, लेकिन अभी इसमें कोई ऐसा नहीं था कि साहब इतने दिन में ही क्लेम कर देना चाहिए, लेकिन इसमें एक्सपेडाइट करने की बात कही गई है कि जितनी शीघ्रतम शीघ्र हो, एजेंसी को भी नहीं देना होता, ये पॉलिसी होल्डर होता है वो तो उसको बीमा कंपनी को देता है और बीमा कंपनी इसमें कतई लापरवाही नहीं करती। तमाम घटनाएं आप हुई हैं, आपने देखा होगा कि संसद में आपके पेट्रोलियम मंत्री का वक्तव्य आपने पढ़ा होगा, सुना होगा कि ये घटनाएं हुई हैं और उनको सबको जिन्होंने जिन्होंने कहा उसका पेमेंट हुआ, भुगतान हुआ है।
इन द केस अगर बहुत देरी हो जाती है तो हम कहाँ जाएं?
नहीं तो ये फिर अथॉरिटीज को लिखना पड़ेगा और देरी होती तो इसके लिए फिर हम कंज्यूमर फोरम भी हमारा एक प्लेटफॉर्म है, क्योंकि हम कंज्यूमर हैं और कंज्यूमर जो है हम गैस के अगर वो ऐसा होता तो हम उनको पार्टीज बना के कंज्यूमर फोरम में केस भी फाइल कर सकते हैं।
हम्म। तो बहुत बहुत शुक्रिया दयाशंकर पांडे जी इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए हमारे दर्शकों को।
धन्यवाद।
तो हमारे दर्शक अब समझ गए होंगे कि जो LPG गैस कनेक्शन उनके पास है वो इंश्योर्ड है और खुदा ना खास्ता भगवान ना करे अगर कोई हादसा होता है तो आपको वो इंश्योरेंस कवर मिल सकता है। क्या क्या मिल सकता है, कैसे मिल सकता है, ये सब आपने जाना, दयाशंकर पांडे जी ने विस्तार से बताया। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत जल्द एक नए इशू के साथ, एक नए मेहमान के साथ एक बार फिर हम आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।